उनकी बुद्धिमत्ता और वीरता के कारण उनका देश इतना विकसित हुआ और इतना प्रभावशाली हो गया कि पांडव राजसूय यज्ञम या पृथ्वी के शासक समारोह नामक एक महान अनुष्ठान करने में सक्षम हो गए। इस समारोह को करने के लिए महान शक्ति की आवश्यकता थी और केवल वे लोग ही इसे कर सकते थे जिनका कोई दुश्मन नहीं था। यह इस प्रकार काम करता था। एक देश के राजा ने एक सुंदर घोड़े को जहां चाहे वहां घूमने के लिए छोड़ दिया, जबकि राजा और अन्य मित्रवत योद्धा उसका पीछा करते थे। यदि कोई घोड़े को चरने से रोकता था या उसकी गति को नियंत्रित करने की कोशिश करता था, तो राजा उस व्यक्ति से युद्ध करता था। यह यज्ञ यह साबित करने का एक तरीका था कि उस राजा को चुनौती देने के लिए कोई भी शक्तिशाली नहीं था। पांडवों की इतनी हैसियत थी, वहां कोई भी शत्रु इतना शक्तिशाली नहीं था जो उन्हें चुनौती दे सके। इस महान राजसूय यज्ञ ने कौरवों के दिलों में पहले से ही ईर्ष्या को भड़का दिया। इसलिए दुर्योधन ने अपने चालाक चाचा शकुनी की मदद से पांडवों के विनाश की साजिश रची। अपने चाचा की मदद से दुर्योधन ने सबसे बड़े पांडव भाई युधिष्ठिर को पासे के खेल में आमंत्रित किया और छल और धोखाधड़ी के माध्यम से उन्हें हरा दिया। युधिष्ठिर ने अपनी सारी संपत्ति संपत्ति और राज्य खो दिया। उसने अपना सब कुछ खो दिया, यहाँ तक कि अपनी पत्नी द्रौपदी भी। यह सभी पांडवों के लिए एक शर्मनाक क्षण था, लेकिन उन्होंने अपनी हार की शर्तें स्वीकार कर लीं। द्रौपदी सहित पांडव जंगल में जाने और बारह वर्षों तक वहां रहने के लिए सहमत हुए, जिसके बाद उन्हें कौरवों द्वारा देखे बिना एक और वर्ष के लिए गुप्त रूप से रहना पड़ा। यदि किसी भी संयोग से उन्हें अंतिम वर्ष के दौरान देखा और पहचाना गया, तो उन्हें अगले बारह वर्षों के लिए जंगल में लौटना होगा। इस बीच कौरव सारी भूमि पर शासन करेंगे। यदि पांडव शर्तों को पूरा कर सकते थे, तो यह सहमति हुई कि।